नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, स्वागत है आपका नॉलेज मंत्रा के और एक नए अमेजिंग एपिसोड में। बच्चे हो या बुजुर्ग, लड़के हो या लड़की, पानी पूरी का स्वाद हर किसी को पसंद आता है। कोई एकदम तीखे गोलगप्पे खाना पसंद करता है, किसी को मीठी पानी पसंद आता है, किसी को खट्टा मीठा तो कोई दही वाला खाता है। गोलगप्पे को देश भर में अलग-अलग नामों से जाना जाता है। बताशे, पानीपुरी, गोलगप्पे, पताशे, गुपचुप, फुल्की आदि नामों से प्रसिद्ध इस चाट के दीवानों की कमी नहीं है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि गोलगप्पों का आविष्कार कहाँ से हुआ था? अगर नहीं तो आइए जानते हैं हमारे फैक्ट नंबर वन में।
भारत में स्ट्रीट फूड की कसब वैरायटी पाई जाती है। यहाँ पानी पूरी से लेकर आलू टिक्की, तरह तरह की पकौड़ियाँ, मोमोज, दही भल्ले, धनिया, आलू आदि खूब लोकप्रिय है। देश के अलग अलग हिस्सों में गोलगप्पे के लिए अलग तरह का पानी और फीलिंग को पसंद किया जाता है। कोई गोलगप्पों में आलू भरता है, कोई चने तो कोई मटर। हर चीज़ का स्वाद बिल्कुल अलग होता है। एक दो प्लेट पानीपुरी खा लेने के बाद वो आखिरी वाली सूखी पापड़ी का स्वाद भी मुंह में पानी ले आता है। हालांकि गोलगप्पे के इतिहास को महाभारत से जोड़कर देखा जाता है। मान्यता है कि जब द्रौपदी ससुराल आई थी तो माता कुंती ने उन्हें ऐसा कुछ बनाने के लिए कहा था जिसे खाकर उनके पतियों को पेट भर जाए। माँ कुंती के कहने पर द्रौपदी ने पांडवों को गोलगप्पे बनाकर खिलाए थे, जिसे खाकर उनके पति इतने खुश हो गए थे कि द्रौपदी को अमर होने का वरदान दे दिया था। हालांकि उस समय गोलगप्पों को किस नाम से जाना जाता था इसके बारे में कोई जानकारी नहीं है, लेकिन यह दावा किया जाता है कि इसका प्राचीन नाम फुल्की होता था। आज गोलगप्पे को कई नामों से जाना जाता है। उन्नीस सौ इक्यावन में गोलगप्पा और 1955 में पानीपुरी शब्द आया। अब गोलगप्पे को बताशे, पानीपुरी, पानी पताशे और फुल्की जैसे नामों से जाना जाता है। माना जाता है कि पानीपुरी की शुरुआत मगध से हुई थी। आज इसे दक्षिण बिहार के नाम से जाना जाता है। उस समय का इसका नाम क्या रहा होगा इसका तो किसी को अंदाजा नहीं है। हालांकि कई जगहों पर इसके प्राचीन नाम फुल्की का उल्लेख पाया जाता है।
दुनिया में कई रहस्यमयी जगह है और चीजें हैं जिनकी गुत्थी को सुलझाना आसान नहीं है। इन्हीं में से एक है नामिब रेगिस्तान। यह दक्षिण पश्चिमी अफ्रीका के अटलांटिक तट से लगा हुआ है। यह रेगिस्तान करीब 5 करोड़ 50 लाख साल पुराना माना जाता है। कहते हैं कि इस रेगिस्तान में रात के अंधेरे में परियां नाचती है, तभी सुबह होती ही उनके पैरों के निशान नजर आते हैं। अब क्या है इसके पीछे की पूरी कहानी, आइए जानते हैं हमारे फैक्ट नंबर टू में।
वहीं कुछ अन्य जानकारों के मुताबिक रेगिस्तान में दिखने वाले गोल घेरे भगवान के पैरों की निशान है। वहाँ रहने वाले हिम्बा समुदाय के लोगों का मानना है कि इन्हें आत्माओं ने बनाया है और ये उनके देवता मुकुरु के पैरों के निशान है। मालूम हो कि नामीब रेगिस्तान में लाखों गोलाकार आकृतियां बनी हुई है, जिसकी गुत्थी को आज तक कोई सुलझा नहीं पाया है। कई लोगों का मानना है कि ये निशान यूएफओ के उतरने से बने हैं। यह रेगिस्तान मंगल ग्रह की सतह जैसा दिखता है। इसके भूभाग पर रेत के टीले और उबड़-खाबड़ पहाड़ है। नामीब रेगिस्तान दक्षिणी अंगोला से नामीबिया होते हुए 2000 किलोमीटर दूर दक्षिण अफ्रीका के उत्तरी हिस्सों तक फैला है। नामीब रेगिस्तान का सबसे जानलेवा इलाका रेत के टीलों और टूटे हुए जहाजों के जंग खाए पतवारों से भरा हुआ है। इसके अलावा यहाँ वेल मछली के अनगिनत कंकाल पाए जाते हैं। इसके लिए यह इलाका कंकाल तट के नाम से जाना जाता है।
दुनिया अजीब गरीब रहस्यों से भरी पड़ी है। विश्व में कई सुंदर और ब्यूटीफुल जगह है जहां जाकर इंसान को वापस लौटने का मन कभी नहीं करता है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि रशिया में एक ऐसी जगह भी है जहां जाकर आज तक कोई नहीं लौटा है? कौन सी है वो जगह और क्या है उसका रहस्य? आइए जानते हैं हमारे फैक्ट नंबर थ्री में।
दरअसल यह एक रहस्यमयी गांव है जिसे मुर्दों का शहर कहा जाता है, क्योंकि यह जो भी आया है वह कभी वापस नहीं जा सका। हम जिस गांव की बात कर रहे हैं वह उत्तर ओसेटिया की दरगवास की है। यह एक सुनसान इलाका है। डर की वजह से इस जगह पर कोई आता जाता नहीं है। ऊंचे ऊंचे पहाड़ों के बीच छिपे इस गांव में सफेद पत्थरों से बने करीब निन्यानवे तहखाना नुमा मकान है, जिसमें स्थानीय लोगों ने अपने परिजनों के शव दफनाए थे। इनमें से कुछ मकान तो चार मंजिला भी है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक इन कब्रों को 16वीं शताब्दी में बनवाया गया था। यह एक विशाल कब्रिस्तान है। कहते हैं कि हर इमारत एक परिवार से संबंधित है, जिसमें सिर्फ उसी परिवार के सदस्यों को दफनाया गया है। इतना ही नहीं, इस जगहों को लेकर और भी कई तरह की मान्यताएं हैं। लोगों का मानना है कि इन झोपड़ीनुमा गुफाओं में जो आया है वह कभी वापस लौट कर नहीं गया। हालांकि कभी-कभार पर्यटक इस जगह के रहस्य को जानने के लिए आते रहते हैं। यहाँ पहुंचना बेहद मुश्किल है, क्योंकि इस जगह पर पहुंचने के लिए पहाड़ियों के बीच तंग रास्तों से होकर गुजरना पड़ता है। यहाँ पर मौसम भी हमेशा खराब ही रहता है, जो सफर में बड़ी रुकावट साबित होता है।
नॉलेज मंत्रा के आज के हमारे इस एपिसोड में फिलहाल के लिए इतना ही। फिर मुलाकात होगी आपसे नॉलेज मंत्रा के अगले एपिसोड में। तब तक हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और देखते रहिए BCN news. नमस्कार।